सूर नरेण भगवान को जल चड़ाते समय आपके पंजों की एड़ी मुची नहीं होना चाहिए ध्यान दीजेगा आपका पंजा पाऊं का पूरा की पूरा जमा होना चाहिए भोमी पर हाथ कितने इंच उपर होना चाहिए जल जो गिरे सूरी की किरन उस्जल की रोशनी में करना चाहिए क्या होगा उससे जिस बच्चे को आँख में चस्मा लगा हो मोटे से मोटा चस्मा लगा हो छूट नहीं रहा हो तो थोड़े दिन उसको सूरी का अर्ग चड़वाना चालू कर दो जल में से सूरी का दर्शन कराना चालू कर दो सूरी का दर्शन चल में दो महिना धाई महिना बहुत है आपकी रोशनी बढ़ जाएगी चस्मा हड जाएगी